नमस्कार मैं हूँ विनई सिंग और आपको बता दे कि सिविल सर्विस की परिच्छा हुई है पीटी वाली 2019 की प्रारंभिक परिच्छा इसके बारे में डिटेल्स में आज बताएंगे कि कोस्टन कहां कहां से पूछा गया है हमने अलाकि पीटी एक्जाम के पहले भी वीडि को देखें तो हमने सारी संभावनाओं को बता दिया कि कोस्टन सबसे ज्यादा किसके से पूछा जाता है आज परिच्छा हुआ दो जून को दो जून को अलग अलग सेंटर पर एक्जाम लिखा गया तक्रीबन सिविल सर्विस की प्रारंभिक परिच्छा में चार से आथुल भी करेंट इवन्ट और सरकार की पूलिसी से ही पूछे गई हैं defra his व्हस्टी में मॉड्रन हिस्टी से ही ज्यादा समय ंसे मुगल से दो सवाल दिल्ली सब्स है नौर अधुनिक भारविकें से पांच पूछे संब इसी प्रिकार से अगर आप साइन से लगोम से से वहां से साथ आठ कोस्टन बंते हैं जिसमें करेंट को सामिल कर लिया गया है थो चलिए अब आपको बताते हैं डिटेल से एक एक कोश्टन का explanation करेंगे कि कहां से question आ जाया है साथ हमारी इस ही वीडियो के एंतिम कड़ी में आपको कोस्टेनका लिंक दिया जाएगा और इसकी एंसर भी बताए जाएगे के सिपाज बात करते हैं कि कोस्टेन कहां से आया है पहला करें जो था एस सेंट इंफ्रास्टेक्टछर इंवेस्टमें बैंक से आया है हाल की दिनों में एसनि इन होती है उससे कोश्चन से और वर्ड बैंक से कोश्चन है पाइबुलिक सेक्टर बैंक का चेर्में पूछा गया है आप अपने घर में भी आप एंसर की कोशिश करेंगे देने का बीना ओप्सन देखे हुए तो पता चल पाएगा कि आपकी तैयारी की पोडिशन क्या है इसके बारे में थोड़ा बहुत भी आप जानते हैं तो जिरूर कोशिश करेंगे बताने की ट्रोलिय में नेच्टरल गैस रिगुलेटरी बोट जो बनाया गया था इसके काम क्या है इसका चेर्में कौन होत जो लोग ज्यादा समय इतिहास पढ़ने में जोगरफी पढ़ने में कॉस्टिशुशन पढ़ने में सारी चीजों में दे देते हैं करेंट इवेंट को कम आगते हैं उनके लिए पर इच्छा दिकत होगी यानि कि आप करेंट इवेंट को अपनी तयारी का 70 परशन लेकिन भी धियान रखना है कि करेंट इवेंट ही तभी बनेगा जब आपका बेस असपस्ट हो यानि की बेसिक चीज आपकी जानकारी होनी चाहिए अधिकांस कोस्टिन टेंथ प्लस टू के सीबीसी आइसेसी बोर्ड के जब आप सोचल साइंस के पेपर देखेंगे और ब कोस्ट लगबग आपके बढ़ने सुरू हो जाएंगे तो कॉम्निकेशन टेक्नोलोजी से कोस्टन है करेंट इवेंट का कोस्टन है इसके अलावा मैचुरिटी बैने जो मैटरिंटी बैनेफिट एक्ट बना था 2017 2017 में उससे प्लस्ट है और साथ में इज आफ डूइंग ब प्रशन आया है सपोर्टिंग प्राइस प्रोकुर्मेंट प्राइस सब्सेडी एकनोमिस का चप्टर लेकिन करेंट इवेंट में अक्सर यह चप्टर हो था इसले से कोचल पूछा गया फूट कार्प्रेशन आप इंडिया को इंक्लूट करके इसके अलावा सोशल कैपिट से कोच्चन पूछा गया है सामाज सामाजिक पुझी क्या है आपकी लाइबिलीटी क्या होती है हर वैक्ति की भारत में सर्विस एरिया एप्रोच मेनेजमेंट आफ माइनर मिनरल्स एक्स्टरनल डेट ऑफ इंडिया यह तीनों से चप्टर से कोच्टर है और तीनों इवेंट का चप्तर यानि कि किसी भी इसके लिए कोई आपको बहुत बड़ी किताब पढ़ने की जरुवत नहीं अगर आप योजना कुरुचेत्र और कोई बी एक न्यूज पेपर चाहिए वह इंग्लिस हो हिंदी हो आप रेगुलर पढ़ते हैं गहराई से परिच्छा क असानी से फा सकते हैं मिकट असके अलावा क्रेंसी क्रैसी से क्या पूचा गया एसेड़ एर क्मरशल बैंग क्या होता है कमरशल बैंक की जो पूंज यह किसे कहते हैं स्टॉक मार्केट एक कोस्टन देखे बीच में डाला गया है सरकारिया आयोग का फिक्स कोस्टन होता है गवर्नर को लेकर सरकारिया योग से अक्सर कोस्टन पूछा जाता तो यह बहुत अचंभित वाली बात नहीं थी इसके अलावा आफ रोस्टेशन फंड मैनेजमेंट से कोस्टन है और टेली कॉम्निकेशन इंस्वरेंज तो यह भी नए कोस्टन से फाइब एर प्लान से कोस्टन अक्सर आता है तो कोई पुरानी ट्रेडिशन को ही इसने फॉलो किया है सिविल सर्विस ने हाई कोट और एमेंडमेंट से इस बार तीन कोस्टन आया है हाई कोट से भी कोश्टन है सुप्रीम कोट से कोश्टन नहीं है इस बार पर्चेजिंग पाबर पैरिटी यह बहुत चर्चा में रहता है कि भारत की प टोल आर्भी आी करती है इसके प्रस्न पूछा गिया है स्टोरेज ऑपेमेंट सिस्टम बैंक आभीहाल के दिनों में आपने दिखा होगा कि पेमेंड सिस्टम बैंक लाया गया है तो वह उससे थिकोश्टन रखा गया तो वो एक कोश्चन दिया गया था इकोनामिक से मनी मल्टिप्लायर का और इसके साथ साथ में पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रूप्स से कोश्चन है ज्यादा कोश्चन अभी तक में जितने भी कोश्चन पढ़ें तकरिबन 30-32 कोश्चन सारे प्रस्ट जो है करें तो जिस बच्चे का एकोनामिक्स बेस होगा और करेंट इवेट अच्छा होगा उसको पीटी निकालने में कम से कम बहुत आसानी होगी सिविल सर्विस की रधर देन कि आप सिप सब्जिक्ट पढ़ते जाएं बहुत ज्यादा तो कोई फाइदा होने वाला नहीं है अब आ किसे कहते हैं इसको लेकर के को से लोगों की राइट टू मैरी मतलब साधी करने का जो अधिकार है वह समयधान के किस अनुच्छेद में दिया गया इभी को से पूछा है इस बार और कुछ कुछ जो है एकोनामिक्स में वर्ल्ड की और ले गया जैसे कि ट्रेड रिप्स जो इस इस बार करेंगे और बहुत ज्यादा इसके लिए पढ़ने की जरुवत नहीं होते हैं लेकिन जो चीजों को आप करेंट में सुन रहे हैं दिन दुनिया में देख रहे हैं उससे संबंधी चीज की अगर आप त्यारी करेंगे तो आप निश्ची तुरुप से परिच्छा को क्वालिफाइग कर जाईएगा इसके अलावा विएरेबल टेक्नलोडी से साल एक कोश्चन पूछा है ब्लेक होल में कुछ रिसर्च हुआ था हाल के दिनों में तो उससे भी कोश्चन का फैटन को रखा गया मतलब जो जो च सब्सक्राइग ग्लोबल कंपेटिटिव रिपोर्ट जो आई है कि रिसेंट वाली चार्टर एक 1813 का तो सारे चार्टर एक आपको पढ़ने होंगे तुर्णा से मुश्किल होता है इसलिए हमने कई बार बोला कि आप कॉमन चीज तो पढ़ लीजिए गर स्वधैसी मुवम सब्सक्राइब आरो इसलिंद के पार आपका दे दिया हमें उमीद है कि उसको बाद में माइनस किया जाएगा पूछा गया था कि इसमें से कौन सा कंप नहीं है आस founded के बारे बोला गया है कि किसमे का नाम का फाइक है बहुत धर्म से एक फ茉तकाल और पुराने आता उसमें हमेशा है पूछा जाता है कि रिवर किनारे कौन सा सहर है।んでैं कौन सी नदी बैती है। मतलब फिर यकोणमिस की और चला गया। के साथ में कलाउड diton 2 पूछा गया है एक तो प्रेशिपिटेशन को लगे और एक बड साईरस क्लाउड को ले करके हैं। से इसके अलावा इलेमेंट से कोस्चन है है बायो स्फेर रिजर्ब से दो प्रस्ट आये हैं तर्टल को लेकर करके आया है वाइड़लायब शंचूरी से इन्वर्मेंट से तीन-चार कोस्चन है इस दिल्ली सल्टनत से एक कोस्चन भक्ती मुभमेंट से दो कोस्चन बिटिस पॉछा गया है पालियमेंट एक्ट कोईला से संबंधित कुछ कुछ से अटल इनोवेशन 21 जून का महत्व क्या है उस दिन सन की पॉडिशन से संबंधित प्रस्ण था स्वाइल मिन्डरल स्वार चाफ था प्रस्ण है क्लाउट से कोश्चन 44 अगनेट मेंट में कानून कैसे बनता है मोशन को लेकर के उससे प्रस्ण से दो प्रस्ण आया एक तो पुछा घ्या था कि कि त्युल में से वाला है और एक में पूछा गया था कि जब नाइंच्वी 151 में भारत के पधान मंत्री कौन थे तो बहुत आसान था प्रस्ट है यूपसी का फेबरेट कोश्चन होता है कि के किनारे कौन कौन सा देश है तो आया है कुश्चन और रामसर कन्वेंशन भी हर साल कोश्चन पूछा जाता है तो अगर आप देखेंगे तो देखेंगे ट्रेडिशनल कोश्चन अब आप देख लीजिए जो लोग दच्छिन भारत के इतिहास पढ़ते हैं इतिहास में लंबे चोड़ी पढ़ाई करते रहते हैं वहां से देखेंगे कोश्चन नहीं है आप दुनिया भर कमानों गुगल पढ़कर जाएंगे क्लाइमेट पढ़कर जाएंगे वहां से को को चाली सकरेंट से कई वीडियों में बता या एक मेना पहले बेंगे सारी वीडियों में बता दिया कि करेंट इवन्ट से 40 को शिल्म होगा जो इस बार भुए जोगर अभी यहां और संसे अथा घटा यह सचिएगा और जो आया बहुत ऐजी था कोस्चन तो हम उम्मीत करत करेंगे बताने की कि जो लोग आने वाली समय में परिक्षा लिखेंगे उनको अभी से करेंट इवेंट पढ़ते रहना है धियान में रखना है करेंट इवेंट जो आपको लगेगा कि नया घटना घटता है लेकिन पूराने चीजों को जानते रहिएगा तभी जाकर कि आप नये को लिंक करेंगे नये को जोड़ेंगे तो आपका ज्यादा इजी हो जाएगा योजना कुरुच्छत रेगूलर पढ़िएगा हिंदू नीच पर पढ़ते हो तो बहुत अच्छी बात है तो नेट का जमाना सारी चीज आपको मिल जाएगी हमसे आप ऐसे ही जुड़े चुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहुत शुक्रिया